हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का वेलकम है। दोस्तों, सऊदी अरब से लगातार अच्छी खबरें आ रही हैं और जो भी लोग इंडिया से सऊदी अरब जाने के लिए इंतज़ार कर रहे हैं डायरेक्ट कि उन लोगों को कब परमिशन मिलेगी, जो लोग इंडिया में वैक्सीन लगवा चुके हैं, तो उन लोगों के लिए भी बहुत अच्छी खबर जल्द ही आ सकती है, क्योंकि सऊदी में आज से बड़ा बदलाव हुआ है। तमाम तरह की पाबंदियां हटा ली गई हैं कोरोना से संबंधित, और अब जो खबर आई है वो सऊदी अरब की GACA की तरफ से आई, यानी GACA की तरफ से आई है, general authority for civil aviation की तरफ से आई है, जिसमें अब सभी एयरपोर्ट्स को आदेश दे दिए गए हैं कि फुल कैपेसिटी के साथ में वो फ़्लाइटें ऑपरेट करेंगे, यानी पूरी क्षमता के साथ में अब एयरपोर्ट ओपन होंगे। इसके अलावा जो फ़्लाइटें ऑपरेट हो रही हैं, चाहे डोमेस्टिक हो या इंटरनेशनल हो, वो सब के सब फुल कैपेसिटी के साथ में ऑपरेट होंगी, पूरी क्षमता के साथ में ऑपरेट होंगी। जैसे नॉर्मल दिनों में फ़्लाइटें ऑपरेट होती थी, लॉकडाउन से पहले ऑपरेट होती थी, ठीक उसी तरीके से अब एयरपोर्ट भी अपने ऑपरेशन को, अपने काम को जारी रखेंगे। इसके अलावा जो एयरलाइंस हैं वो भी पूरी क्षमता के साथ में, फुल कैपेसिटी के साथ में फ़्लाइटें ऑपरेट करेंगी, डोमेस्टिक भी और इंटरनेशनल भी। यानी सऊदी अरब पूरी तरीके से नॉर्मल लाइफ की तरफ लौट चुका है, ये आप कह सकते हैं, क्योंकि आज से ही सऊदी अरब में सोशल डिस्टेंसिंग को लेकर, मास्क को लेकर ये सब तमाम तरह की बंदिशें खत्म हो चुकी हैं। तो आज से सऊदी अरब में जब इतनी सारी चीज़ें लागू हो चुकी हैं तो अब सिर्फ और सिर्फ एक ऐलान बचा हुआ है सऊदी हुकूमत की तरफ से कि ये ऐलान भी कर दिया जाए कि जो भी लोग होम कंट्री में वैक्सीनेटेड हैं, यानी जिन्होंने अपने देश में वैक्सीन लगवाई हुई है, चाहे इंडिया में चाहे पाकिस्तान में, ऐसे करके जो 10 देश हैं जहां पर अभी ट्रेवल बैन सऊदी अरब में लगाया हुआ है कि यहां के लोग डायरेक्ट एंट्री नहीं कर सकते अगर वो लोग होम कंट्री में वैक्सीनेटेड हैं तो, तो अब एक ही ऐलान बचा हुआ है कि इनको भी एंट्री करने के लिए सऊदी हुकूमत की तरफ से परमिशन दे दी जाए। तो इस पर भी जल्द कोई ना कोई डिसीजन सऊदी हुकूमत ले सकती है, क्योंकि सऊदी अरब में अब सब कुछ नॉर्मल हो चुका है, फ्लाइट और इसके अलावा आम जनजीवन भी नॉर्मल हो चुका है। तो सऊदी हुकूमत के दोस्तों फैसले का इंतजार है कि इस पर भी जल्द से जल्द कोई ना कोई फैसला सऊदी हुकूमत ले लेगी। बहरहाल दोस्तों, इस पर हमें अपडेट का इंतजार है। जैसे ही कोई अपडेट आती है, जैसे ही कोई न्यूज आती है, वो आप तक सबसे पहले पहुंचाई जाएगी।